अभी एक खबर पढ़ रहा था मैं, उसमें यही बताया गया कि दो लड़के जो हैं वो चेन स्नैचिंग में पकड़े गए और जब पूछताछ हुई तो मालूम पड़ा कि आ, वो चेन स्नैचिंग कर रहे थे अपनी ज़रूरतें पूरी करने के लिए, उनकी गर्लफ्रेंड को कुछ गिफ्ट देना था और कहीं घुमाने ले जाना था, कुछ गिफ्ट देना था, यही सब मुद्दे थे। इसी कारण से जो है उन्होंने ये समझा कि आसानी से पैसा यहीं से मिल सकता है और इसीलिए जो है सोने की चेन उड़ाने के चक्कर में थे। अब सोने की चेन तो मिली नहीं, गर्लफ्रेंड को गिफ्ट कर पाए नहीं और जो है पुलिस के चक्कर में आ गए, है ना। अब थाना कोर्ट कचहरी जो है उसमें चक्कर में आ गए हैं। ये दुखद बात है, पहले भी ऐसी खबरें हमने सुनी हैं। देखिए मैं जो है इस एक इसका जो आपराधिक मामला है वो अलग है, लेकिन इसका एक सामाजिक मुद्दे के रूप में भी देखता हूँ मैं और सामाजिक मुद्दे के रूप में भी इसको समझने का कुछ कुछ प्रयास आ, आ, किया मैंने। और मुझे जो है जैसे मैं आपको बताऊँ कि आ, हम लोग सुनते रहे हैं पहले भी कि जैसे जो है कई बार जो है समाज के कुछ लोग जो हैं होड़ शुरू कर देते हैं। समाज के कुछ लोग जो हैं एक तरह का प्रतिस्पर्धा शुरू कर देते हैं कि शादी में ज़्यादा खर्चा कौन करेगा, है ना। तो शादी में खर्च करने का जो है एक होड़ चल निकलता है और समाज के लोग जो हैं वो एक दूसरे से कंपटीशन में आ जाते हैं कि उसने उतना खर्चा किया तो हम तो उससे ज़्यादा ही करेंगे, कम क्यों करेंगे, हम किसी से कम थोड़ी हैं। और इस चक्कर में कई बार जो है आदमी जो है दबाव में आ जाता है, पीयर प्रेशर बोलते हैं उसको, तो दबाव में आ जाता है और आप अपनी वास्तविक ज़रूरत, अपनी परंपराओं को भूल करके कई बार जो है आप आगे बढ़ जाते हैं और आप जो है दिखावे में चले जाते हैं और इस चक्कर में कई बार आप कर्जदार भी हो जाते हैं, है ना। तो फिर उसके चलते जो है कई कॉम्प्लिकेशन शुरू हो जाती है, है ना। तो इसके इसको देखते हुए जो है कई बार जो है समाज के लोग, जो समाज है वो आगे आता है और समाज ये कहता है कि भाई जो है इसमें कोई प्रतिस्पर्धा करने की ज़रूरत नहीं है, शादी में शाह खर्ची करने की ज़रूरत नहीं है। एक जो स्टैंडर्ड शादी होगी उसका वो नियम तय कर देता है कि उसमें ये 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 मंदिर में शादी होगी, ये ये नियम का नियम कायदे जो है निभाए जाएँगे और उसके बाद शादी हो गई, है ना। सादगी से जो है शादी करने का जो है वो तरजीह देते हैं, उसको बढ़ावा देते हैं ताकि जो समाज में जो एक समाज के कई लोग जो कर्जदार हो गए हैं उनको राहत मिले और समाज हस्तक्षेप करता है ताकि जो बाकी लोग हैं वो बचे रहें। जिनके पास पैसा है वो तो कहीं ना कहीं दिखाएँगे ही, लेकिन जिनके पास पैसा नहीं है वो किसी तरह से होड़ में ना आए और कर्जदार मत हो। तो जैसे जैसे वो पद्धति है जैसे वो पद्धति है कि समाज जो है आकर के जो है लोगों की जान बचाता है, लोगों को जो है कर्ज में जाने से बचाता है, उसी प्रकार से जो है मेरा ये विचार है कि जो लड़के जो हैं जो जो अपनी गर्लफ्रेंड को घुमाने के लिए या उसको गिफ्ट देने के लिए चक्कर में जो है अपराध करने लगते हैं, तो उसके लिए जो है उससे बचने का जो है उपाय ये हो सकता है, अगर समाज एक हो जाए, समाज जो है इस पर एक मत हो जाए कि आजकल तो भाई अब एक डेटिंग कल्चर तो हो ही रहा है, चल ही रहा है, तो उसमें कम से कम लड़, लड़कों में एक सहमति बने कि जो डेटिंग जो है, जो रिश्तों की शुरुआत है तो पहले साल जो है पहले साल जो है वो किसी को अ, किसी महँगी जगह पर नहीं ले जाएँगे, है ना? किसी रेस्टोरेंट वगैरह में नहीं ले जाएँगे, जो स्ट्रीट फ़ूड है वहीं पर जो है दोनों जो है वहीं पर जो है सोशलाइज़ करेंगे। कोई महँगे गिफ्ट का आदान-प्रदान भी नहीं होगा पहले साल। 1 साल जब अगर रिश्ता चल गया, उसके बाद जो है फिर दोनों तय करें कि हाँ, इस रिश्ते को आगे कैसे खूबसूरत बनाना है, कैसे एक-दूसरे को यादगार गिफ्ट देना है, ये सब चीज़ें जो हैं 1 साल के बाद ही इसको किया जाए। इससे होगा ये कि जो है और और दूसरी बात ये भी है कि बहुत ज़्यादा दिखावा करने की भी ज़रूरत नहीं है। अ, हमेशा जो है आप बन-ठन के जाएँ ये भी ज़रूरत नहीं है। कभी-कभार जैसे मैं हूँ दाढ़ी मूँछ बढ़ी हुई है और ऐसे ही जो है अ, मैं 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 जो है उसमें संकोच नहीं करता हूँ। तो उसी तरह से जो है आप भी अपने वास्तविक स्वरूप में भी आकर के जो है आप बाहर जाइए जो है और सोशलाइज़ कीजिए। उससे होगा ये कि वो आपको स्वीकार पा रही है कि नहीं हर रूप में ये भी मालूम पड़ेगा और इससे जो है आपके रिश्तों में मजबूती आएगी। इससे जो है आपको मालूम पड़ेगा कि हाँ, ये रिश्तों में गहराई कितनी है, केमिस्ट्री कितनी है, है ना? और तब जो है आपको ज़्यादा ज़्यादा जीवन का आनंद आएगा, ज़्यादा जो है आपको रिश्तों में अनुभव आएगा, है ना? तो ये जो है एक प्रस्ताव है मेरा कि सभी लड़के इस बात पर सहमत हों कि जो जब शुरुआत होगी किसी को घुमाने-फिराने की और डेटिंग कल्चर की, तो अपने जीवन में जब आप डेटिंग में शुरू करेंगे या किसी के साथ जब आप आना-जाना शुरू करेंगे तो 1 साल तक जो है कम से कम जो है कोई बहुत महँगा गिफ्ट भी मत दीजिए और कोई बहुत महँगी जगह पर भी मत जाइए, है ना? और बहुत अपनी महँगी बाइक भी नहीं, अगर आपके पास 2-3 बाइक है तो सबसे जो खराब वाली बाइक है, सबसे जो खराब स्कूटी है उसी में लेके उसी को लेके जाइए, उसी पर घुमा-फिरा कीजिए, है ना? जिससे कि जो है पहले एक-दूसरे को जानने का प्रयास कीजिए, उसके बाद में फिर जो है फिर बात पैसे की आएगी, फिर बात आएगी कि हाँ, आप कुछ यादगार देना है, रिश्ता काफ़ी चल गया, रिश्ते में काफ़ी गहराई है, अपनापन काफ़ी हो गया और ना शुरुआत में ही ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है। इससे काफ़ी लड़कों में जो है ये दबाव जो है वो हट जाएगा और और जो है उनके रिश्तों में मजबूती आएगी और उनका अपना जो व्यक्तित्व है वो उभर के सामने आएगा। वो वो अपने तौर पर अपने निजी व्यक्तित्व के तौर पर कितना लड़की को प्रभावित कर सकते हैं, इसका भी जो है कहीं न कहीं एक टेस्ट हो जाएगा, है ना? तो इसको जो है एक इसको जो है एक अपनाया जा सकता है। मैं समझता हूँ कि एक अच्छा उपाय है, इसको किया जा सकता है। तो मैंने आज शुरुआत की है, आगे भी जो है इस पर उस मुद्दे पर बात करूँगा क्योंकि लड़कों को जो है अपराध के इस इस माध्यम से जो है अपराध आजकल तो परिवार वगैरह कोई ज़िम्मेदारी लेते नहीं है, बहुत कम ही ऐसा होता है कि परिवार ज़िम्मेदारी लेता है और शादी वगैरह की बात करती है, तो लड़कों लड़कियों को खुद ही ये काम करना पड़ रहा है और आर्थिक हालात भी जो है उनके कैसे हैं, उनको कैसे मालूम पड़ेगा। तो इसलिए जो है ये एक अच्छा उपाय हो सकता है और मैं समझता हूँ कि इसके लिए जो है सहमति बनाने की ज़रूरत है, जो पुरुष समुदाय है, लड़की लड़कों का समुदाय है, उनके बीच में। और ये मेरे इस वीडियो से शुरुआत होती है, आगे भी जो है ज़रूर इस मुद्दे पर हम बात करेंगे। ये एक गंभीर सामाजिक समस्या के रूप में देखता हूँ मैं कि जो है रिश्ते बना रिश्ते चलाने के लिए, बनाने के लिए जो है आपको अपराध करना पड़ रहा है, आपको चोरी-चकारी करनी पड़ रही है, है ना? तो जो है ये एक आसान उपाय हो सकता है, जैसे समाज आके हस्तक्षेप करता है और कहता है कि भई आपको जो है अपराध आपको जो है कर्ज़दार होने की ज़रूरत नहीं है, शादी शादी कीजिए और सभी के लिए एक ही मानदंड है, है ना? जिसको जिसके पास पैसा हो तो वो जाकर के अलग से करे, लेकिन जो मेन शादी होगी वो ऐसी ऐसे ही होगी, सादे ढंग से होगी। वैसे ही स्कूल यूनिफ़ॉर्म में भी ऐसे ही होता है। स्कूल यूनिफ़ॉर्म का लॉजिक भी यही है कि आप स्कूल आते हैं तो कौन अच्छा, कौन बुरा, कौन बड़े घर से, कौन उससे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो बाउंड्री वॉल के बाहर होता है। बाउंड्री वॉल के अंदर में सभी को स्कूल यूनिफ़ॉर्म दे दिया जाता है, जिससे कि वहाँ पर सभी जो है बराबर महसूस करें और वहाँ पढ़ाई हो, पढ़ाई पर ध्यान हो और वहाँ पर मेरिट जो है उसको तरजीह दिया जाए। तो उसी तरह से जो है आप अपने व्यक्तित्व से 1 साल को चलाइए, है ना? आपके सामने चुनौती ये है कि अपने व्यक्तित्व के दम पर जो है आप 1 साल तक रिश्ता चलाइए, उसके बाद जो है अगर वो टिकाऊ आप महसूस करते हैं कि हाँ, ये 1 साल चल गया, आगे भी चल सकता है और आपकी केमिस्ट्री है और अ, दोनों साथ में अ, चलने के लिए तैयार हैं, तब फिर जो है फिर गिफ्ट और आदान-प्रदान हो सकता है क्योंकि वो जो है फिर एक रिश्ते वाली बात हो गई, फिर तो वो अ, जो है फिर एक एक परिवार का सदस्य ही टाइप का हो गया मामला, तो वहाँ पर जो है आप शुरू शुरू कर सकते हैं। लेकिन शुरुआत के 1 साल कम से कम डेढ़ साल, 2 साल जो है आप ये कर सकते हैं कि अ, स्ट्रीट फूड पर ही खाइए, जो भी खाना खर्चा होता है वो स्ट्रीट फूड ही खाइए, कोई महँगा गिफ्ट मत दीजिए, लेकिन हाँ, अच्छा गिफ्ट देने की कोशिश कीजिए, क्रिएटिव गिफ्ट दीजिए। और दूसरा ये कि जो है अपने व्यक्तित्व पर हमेशा जो है बन-ठन के एकदम इस स्नो पाउडर लगा के लड़के भी आजकल काफ़ी जो हैं अ, छाती के बाल वगैरह नोचवा करके जो है जाते हैं, लेकिन उसकी ज़रूरत नहीं है। मैं समझता हूँ कि जो है अपने मूल स्वरूप में रह कर के भी आप देखिए कि आप क्या उसको आप कितना उसको खींच सकते हैं रिश्ते को और इस तरह से जो है टिकाऊपन की जब मालूम पड़ेगा तो 1 साल के बाद फिर जो है आप उसको अ, मालूम पड़ेगा कि कितना आगे बात बढ़ी है। तो ये एक प्रस्ताव है, मैं समझता हूँ कि इसको ज़रूर ज़रूर स्वीकार किया जाना चाहिए। अगर ये ज़्यादा लोगों तक पहुँचेगा तो लोग स्वीकार भी करेंगे, इसको अच्छा आइडिया मानेंगे। अ, मैं समझता हूँ कि आप लोग के पास जितने लोग के पास ये वीडियो पहुँचता है, इसको ज़रूर शेयर कराइए ताकि लोगों तक ये विचार पहुँचे और उस पर सोच सकें, अच्छा या बुरा कह सकें और अ, इस पर सहमत या असहमत हो सकें।